नमस्कार दोस्तों, N.D. GOHIL YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा 6 सत्र 1 इकाई 3 समझदार नन्ही इकाई या पाठ की समझ प्राप्त करेंगे। लेकिन दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर हो गए उतना ही हमें आप तक नए नए वीडियो पहुंचाने का उत्साह बढ़ेगा। तो प्लीज़ दोस्तों, इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो सबसे पहले देखते हैं इकाई का नाम। इकाई का नाम है समझदार नन्ही। समझदार अर्थात जो कुछ सोच समझकर काम करे, अच्छा काम करे, उसे समझदार कहते हैं। और नन्ही शब्द यहाँ पर एक नाम के रूप में लिया गया है। तो इकाई का नाम कुछ इस प्रकार होता है कि कोई ऐसा पात्र जो समझदार हो। अब देखते हैं इस इकाई का सारांश। इस कहानी में व्यक्ति को किसी भी परिस्थिति में भलाई करने का अपना स्वभाव नहीं छोड़ना चाहिए, यह बात प्रस्तुत की गई है। हमारे समाज में कुछ लोगों का स्वभाव बुरा हो सकता है, लेकिन हमें अपना अच्छा स्वभाव नहीं छोड़ छोड़ना चाहिए। तो दोस्तों, यहाँ पर हमें कहा गया है कि इस कहानी में यह दिखाया गया कि हमें किसी भी परिस्थिति में, कैसे भी हालात हो, कितने भी बुरे हालात हो या कितने भी अच्छे हालात हो, हमें अपना अच्छा स्वभाव छोड़ना चाहिए नहीं, बल्कि हमारे अच्छे स्वभाव से लोगों में जो बुराइयां है या बुरे लोग हैं उनको दूर करने का प्रयत्न हमें करना चाहिए और हमें अपना अच्छा स्वभाव नहीं छोड़ना चाहिए। इस बात को यहाँ जागरूक किया गया है। तो दोस्तों, अब हम कहानी में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम चित्र में हम देखें तो हमें यहाँ पर दो पात्र दिखाई दे रहे हैं, एक है छोटी सी बतख और दूसरा है बिच्छू। तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस कहानी में बिच्छू और बतख के आसपास की कहानी बनाई गई है। तो अब हम देखते हैं कहानी विस्तृत रूप से। नन्ही बतख तट पर आई तो उसने देखा कि एक बिच्छू दलदल में फंसा है। बिच्छू ने नन्ही से प्रार्थना की, बहन मुझे बचा लो। नन्ही को उस पर दया आ गई। उसने बिच्छू को दलदल से उठाकर सूखे स्थान पर रख दिया। तो दोस्तों, यहाँ हमने देखा कि एक नन्ही नाम की बतख है, उसने एक बिच्छू को दलदल में फंसा हुआ देखा। दलदल का अर्थ होता है ऐसी मिट्टी की जो गीली हो, जिसमें अगर हम पाँव रख दे या खड़े हो जाए तो हम उसमें धंसते जाते हैं, उसे दलदल कहा जाता है। तो कोई एक बिच्छू उसके ऊपर फंस गया, उसके अंदर धंसता जा रहा था, तो उसने नन्ही को पुकारा और नन्ही ने उसकी मदद की और उसे वहां से निकालकर सूखे स्थान पर रख दिया। बिच्छू को शैतानी सूझी, उसने नन्ही को डंक मार दिया। नन्ही पीड़ा से तड़प उठी। उसने बिच्छू को पूछा, क्यों भाई, तुमने मुझे डंक क्यों मारा? बिच्छू लापरवाही से बोला, क्या करूं, डंक मारना मेरा स्वभाव है। देखिए दोस्तों, नन्ही ने बिच्छू की जान बचाई, फिर भी बिच्छू ने उसे डंक मार दिया। नन्ही को बहुत दर्द हुआ। क्यों? क्योंकि बिच्छू के डंक में बहुत ही जहर होता है या बहुत ही जलन होती है, इसलिए नन्ही है वह पीड़ा से तड़प उठे। उसने बिच्छू से पूछ लिया कि भाई तुमने मुझे डंक क्यों मारा? मैंने तो तुम्हारी जान बचाई थी, मैंने तुम्हारे साथ अच्छा बर्ताव किया, फिर भी तुमने मुझे डंक क्यों मार दिया? तो बिच्छू लापरवाही से, लापरवाह शब्द का अर्थ होता है किसी भी बात की परवाह नहीं करना। क्या करूं, डंक मारना मेरा स्वभाव है। देखिए दोस्तों, बिच्छू का स्वभाव क्या है? डंक मारना। आप उसके साथ चाहे कैसा भी व्यवहार करें, लेकिन वह आपको डंक मारता ही मारता है, क्योंकि उसका स्वभाव ही ऐसा है। बिच्छू का स्वभाव डंक मारना है, अर्थात यह उसकी बुरी आदत है। नन्ही बोली, तुम यह गंदी आदत छोड़ दो, नहीं तो कोई मुसीबत में तुम्हारी रक्षा नहीं करेगा। देखिए, उसके इस जवाब के उत्तर में नन्ही ने क्या कहा? तुम यह अपनी गंदी आदत छोड़ दो, नहीं तो कोई मुसीबत में तुम्हारी रक्षा नहीं करेगा। नन्ही का मतलब यह था कि सभी लोग एक जैसे नहीं होते। अगर एक बार तुमने किसी के उपकार के बदले में अपकार कर दिया, मतलब कि अगर कोई तुम्हारा अच्छा काम करेगा और तुमने उसका बुरा काम किया या फिर उसका कोई बुरा किया या उससे कोई हानि पहुंचाई, तो वह कभी भी तुम्हारी रक्षा या मदद नहीं करेगा। बिच्छू उसकी बात अनसुनी कर आगे बढ़ गया। बिच्छू ने उसकी बात अनसुनी कर दी। अनसुनी करना यहाँ पर हमें एक मुहावरा दिया गया है, जिसका अर्थ होता है बात पर ध्यान न देना। तो बिच्छू ने नन्ही की बात नहीं सुनी, उसे लगा कि यह मेरे लिए कोई काम की बात नहीं है।
नन्ही अपनी माँ के पास नदी में चली गई। माँ ने पूछा, नन्ही बेटे, तुम कहाँ रह गई थी? बिच्छू और नन्ही के बीच यह जो घटना बनी और जो बातचीत हुई, उसके बाद वह अपनी माँ के पास चली गई और सहज ही उसकी माँ ने पूछ लिया कि नन्ही बेटी तुम कहाँ रह गई थी? नन्ही बोली, माँ, एक बिच्छू दलदल में फंस गया था, उसे बचाने में देर हो गई। माँ खुश होकर बोली, बेटे, यह तुमने बहुत अच्छा काम किया। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर नन्ही की माँ ने क्या जवाब दिया कि माँ खुश होकर बोली, नन्ही की माँ खुश हो गई। क्यों? क्योंकि उसकी बेटी ने एक अच्छा काम किया, किसी की जान बचाने का काम किया। अगर हम कोई अच्छा काम करते हैं तो यह बात हमारे माता पिता या हमारे सगे संबंधियों या हमारे मित्रों को बहुत अच्छी लगती है और उस बात का वे लोग गर्व भी लेते हैं कि भाई हमारे मित्र, हमारे संबंधी या फिर हमारे बच्चे या बच्ची ने बहुत ही अच्छा काम किया। इसलिए यहाँ पर नन्ही की माँ खुश होकर बोली, बेटी तुमने यह बहुत अच्छा काम किया। लेकिन अगर नन्ही ने भी बिच्छू की तरह कुछ गलत काम किया होता तो उसकी माँ को बुरा लगता, उसे दुख होता। लेकिन नन्ही ने तो यहाँ पर बहुत अच्छा काम किया है। माँ की बात सुनकर नन्ही बोली, लेकिन बदले में उसने मुझे डंक मार दिया। देखिए, जब माँ ने कहा कि तुमने बहुत अच्छा काम किया है और उसे सुनकर नन्ही ने आश्चर्य से कहा कि माँ, मैंने उसकी जान बचाई, लेकिन बदले में उसने मुझे डंक मार दिया। माँ बोली, बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम है। देखिए दोस्तों, यहाँ बतख की माँ ने क्या कहा, नन्ही की माँ ने क्या कहा कि बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम है। गुलाम शब्द का अर्थ होता है कि कोई ऐसी व्यक्ति या ऐसी वस्तु जो किसी और के कहे पर चले तो उसे हम गुलाम कहते हैं। तो बिच्छू किसके कहने पर चलता है? तो कि अपनी आदत के वश में है, उसके कहने पर चलता है। उसका स्वभाव, उसकी आदत है किसी को भी डंक मारो तो वह मजबूरी से या अपनी इच्छा से उसे डंक मार ही देता है। इसलिए उसे यहाँ पर उसकी गंदी आदत का गुलाम कहा है। तुम उसे चाहे कितनी बार बचाओ, वह बार बार डंक मारता रहेगा। नन्ही बोली, माँ, मैं उसकी गंदी आदत छुड़ा कर रहूँगी। तो उसकी माँ ने कहा कि तुम चाहे उसकी जान कितनी भी बार बचाओ, तुम उसके साथ कितना अच्छा व्यवहार करो, लेकिन वह बार बार तुम्हें डंक मारता रहेगा। क्यों?
क्योंकि वह अपनी गंदी आदत का गुलाम है, उसे अपना स्वभाव ही ऐसा करने पर मजबूर कर रहा है, इसलिए वह डंक मारता ही रहेगा। तो उसके जवाब में नन्ही बोली, माँ, मैं उसकी यह गंदी आदत छुड़ा कर रहूंगी। देखिए, नन्ही ने फिर भी अपना स्वभाव नहीं बदला, बल्कि उसने और दृढ़ता से कहा कि मैं उसकी गंदी आदत छुड़ा कर रहूंगी, चाहे मुझे कितनी भी बार डंक सहन करने पड़े, लेकिन मैं उसकी यह आदत छुड़ा कर रहूंगी। कुछ दिन बाद बिच्छू के प्राण पुनः संकट में पड़ गए। यहाँ पर एक शब्द दिया गया है पुनः, जिसका अर्थ होता है फिर से। तो कुछ दिन बाद बिच्छू के प्राण फिर से मुसीबत में पड़ गए। इस बार वह पानी की धारा में जा गिरा और डूबने उतराने लगा। तो इस बार वह पानी के प्रवाह में बहते हुए पानी में गिर गया और डूबने लगा। मौत सामने देखकर बिच्छू को नन्ही की याद आई। वह नन्ही को पुकारने लगा। नन्ही ने उसकी करुण पुकार सुन ली। वह झपट कर बिच्छू के पास आ गई। सहसा ही उसके मन में विचार आया, अब मैं इस गंदे स्वभाव वाले बिच्छू को नहीं बचाऊंगी। तो दोस्तों, यहाँ हमने देखा कि बिच्छू की जान दोबारा संकट में आ गई। उसको तुरंत नन्ही की याद आ गई और वह उसे पुकारने लगा। उसकी दुख भरी आवाज़, करुण पुकार मतलब दुख भरी पुकार को सुनकर नन्ही तुरंत वहां पर पहुंच गई। लेकिन जो ही नन्ही उसे बचाने जा रही थी, तुरंत उसे एकाएक अचानक, सहसा मतलब एकाएक अर्थात अचानक, उसके मन में विचार आया कि मैंने एक बार इस बिच्छू को बचाया था, उसकी गंदी आदत के कारण उसने मुझे डंक मार दिया, तो मैं इस गंदे स्वभाव वाले बिच्छू को नहीं बचाऊंगी। बिच्छू गिड़गिड़ाने लगा। तो बिच्छू गिड़गिड़ाने लगा, उससे विनती करने लगा, बहन मुझ पर दया करो। नन्ही का मन डोल गया। उसने सोचा, हो सकता है इसने अपनी गंदी आदत छोड़ दी हो। बिच्छू की विनती सुनकर नन्ही का मन डोल गया। मन डोलना शब्द है वह एक मुहावरा है, उसका अर्थ होता है कि मन का बदलना या विचार बदलना। उसकी इस विनती को सुनकर नन्ही का मन बदल गया। उसने फिर से बिच्छू को बचाने का सोचा। उसे लगा कि शायद बिच्छू ने अपनी गंदी आदत छोड़ दी हो। नन्ही ने बिच्छू को दोबारा जीवन दान दिया। बिच्छू अपने स्वभाव के अनुसार उसे डंक मारने के लिए आगे बढ़ा। नन्ही उसका इरादा समझ गई। वह बोली, बिच्छू भाई ठिठक क्यों गए, डंक मारो। देखिए, अब नन्ही ने फिर से उसके प्राण बचाए, उसको जीवन दान दिया, अर्थात उसके प्राण बचाए। फिर भी जो बिच्छू है वह अपनी गंदी आदत के कारण उसे डंक मारने के लिए आगे बढ़ा। जैसे ही वह डंक मारने के लिए आगे बढ़ा, अचानक वह रुक गया और नन्ही ने उस बिच्छू को कहा, बिच्छू भाई ठिठक क्यों गए? ठिठकना शब्द का अर्थ होता है रुकना या झिझकना। तो बिच्छू डंक मारते मारते रुक गया। बिच्छू शर्म से पानी पानी हो गया। शर्म से पानी पानी होना जो शब्द है वे शब्द एक मुहावरा है। उसका अर्थ होता है बहुत लज्जित होना या बहुत शर्म आना। नन्ही के इस बात को सुनकर बिच्छू को बहुत ही शर्म आई, वह बहुत ही लज्जित हो गया। वह खिसिया कर बोला, बहन एक बात बताओ, मैंने सदा तुम्हारे साथ विश्वासघात किया, फिर भी तुमने मेरे साथ भलाई ही की, ऐसा क्यों? बिच्छू रुक गया, डंक मारते मारते रुक गया, उसको शर्म आ गई। फिर वह खिसिया कर बोला। खिसिया खिसिया कर शब्द का अर्थ भी होता है लज्जित होना या शर्मिंदा होना। वह शर्म के मारे बोला, बहन एक बात मुझे बताओ कि मैंने हमेशा तुम्हारे साथ बुरा बर्ताव किया या फिर विश्वासघात किया है। विश्वासघात शब्द का अर्थ होता है धोखेबाजी या विश्वास तोड़ना। फिर भी तुमने हमेशा मेरे साथ भलाई की, ऐसा क्यों? नन्ही बोली, भलाई करना मेरा स्वभाव है। देखिए दोस्तों, नन्ही ने क्या उत्तर दिया है। उसने कहा है कि भलाई करना मेरा स्वभाव है कि भाई जो लोग भले होते हैं वे हमेशा भलाई ही करते हैं, उसके स्वभाव में हमेशा भलाई ही बसी रहती है। मैं तुमसे बदला लेने के लिए अपनी अच्छी आदत क्यों छोड़ दूं? देखिए क्या अच्छा उत्तर दिया है कि भाई मैं तुमसे बदला लेने के लिए अपनी अच्छी आदत नहीं छोड़ सकती। मैं क्यों छोड़ दूं? क्योंकि मैं तो एक भली इंसान हूँ, दूसरों का भला करना चाहती हूँ। मात्र तुमसे बदला लेने के लिए या किसी का बुरा करने के लिए मैं अपनी भलाई करने की आदत नहीं छोड़ सकती। मेरा काम बचाना है, मैं मुसीबत में पड़े को बार बार बचाती रहूंगी। तुम्हारा काम डंक मारना है, तुम मारते रहो, देखती हूँ कौन जीतता है। फिर आगे उसने कहा कि मेरा काम तो बचाना है, मैं किसी को भी मुसीबत में देखकर उसे बचाते रहूंगी। तुम्हारा काम डंक मारना है, तुम डंक मारते रहो, देखती हूँ आपकी गंदी आदत और मेरी अच्छी आदत दोनों में से कौन जीतता है।
बिच्छू पछतावे से भर गया, बोला, नन्ही बहन, आज तुम जीत गई। मैं वचन देता हूँ कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूंगा। देखिए दोस्तों, बिच्छू ने पछतावे से कहा, पछतावा शब्द का अर्थ होता है अपने बुरे काम पर दुख होना। बिच्छू के हृदय में परिवर्तन हुआ। उसने नन्ही ने नन्ही से कहा कि बहन, आज तुम जीत गई, तुम्हारा अच्छा स्वभाव जीत गया है। मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूंगा। निर्दोष शब्द का अर्थ होता है बिना किसी दोष वाला, बेकसूर। तो बिच्छू ने उसे वचन दे दिया है कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मार दूंगा, मैं अपनी गंदी आदत बदल रहा हूँ। नन्ही खुश होकर नदी में चल दी। माँ ने आज फिर पूछा, बेटी कहाँ देर कर दी? नन्ही ने पूरी घटना बता दी। माँ प्यार से बोली, प्यारी समझदार नन्ही, भले लोग अपनी बार बार की भलाई से इसी तरह बुरे लोगों को भला बनने की राह दिखाते हैं। नन्ही प्रसन्न होकर थिरकने लगी। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि बिच्छू और नन्ही के बीच फिर से जो घटना हुई, जो बातचीत हुई, उसके बाद वह अपनी माँ के पास चली जाती है। फिर से नन्ही की माँ ने पूछा कि नन्ही बेटी तुम कहाँ रह गई थी, कहाँ देर हो गई? नन्ही ने फिर से सारी घटना को अपनी माँ के सामने प्रस्तुत किया। उसकी माँ प्यार से बोली, प्यारी समझदार नन्ही। देखिए, इन शब्दों को यहाँ से अपने पाठ या इकाई के शीर्षक के रूप में लिया गया है कि माँ ने उसकी बेटी को समझदार नन्ही कहा है, इसलिए क्योंकि नन्ही ने बहुत ही समझदारी पूर्वक काम लिया था। उसने बिच्छू को जो डंक मारने की आदत थी उसे मुक्त करवा दिया और किसी बुराई बुराई वाले स्वभाव के पशु को या जीव को उसने एक अच्छी आदत में बदलने की कोशिश की और उसमें वह कामयाब भी हुई। भले लोग अपनी बार बार की भलाई से इसी तरह बुरे लोगों को भला बनने की राह दिखाते हैं। एकदम सही बात है कि भले लोग होते हैं वह किसी भी प्रकार का बुरा काम नहीं करते और जो बुरे लोग हैं उनके साथ वे बार बार भलाई करके उससे अच्छे बनने की, अच्छी आदतों में लाने का प्रयत्न करते हैं और कुछ हद तक उसमें कामयाब भी हो जाते हैं। नन्ही प्रसन्न होकर थिरकने लगी। तो नन्ही यह बात सुनकर, अपनी प्रशंसा सुनकर खुश हो गई और वह नाचने लगी। तो दोस्तों, इस पाठ में हम देख सकते हैं कि कोई भी परिस्थिति हो, किसी भी प्रकार की परिस्थिति हो, हमें कभी भी अपनी भलाई करने की आदत छोड़नी नहीं चाहिए।
तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं ऐसे वीडियो आप तक दोबारा पहुंचाता रहूं।